Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट का application form फिल करते समय एलिजिबिलिटी एंड क्वालिफाइंग कोड का नीट एस्पिरेंट को काफी डाउट रहता है। जब आप ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करते हैं तब आपको एलिजिबिलिटी कोड और क्वालिफाइंग एग्जाम कोड का एक कॉलम फिल करना होता है। इसमें कोड वन से सेवन तक फिल करने होते हैं। तो इनमें आपको कौन सा कोड फिल करना है, कौन सा कोड किसके लिए है, अगर गलत फिल हो गया तो क्या होगा, इसके बारे में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एलिजिबिलिटी और क्वालिफाइंग कोड क्या है। तो इसमें एलिजिबिलिटी और क्वालिफाइंग कोड से आप एनटीए को ये बता रहे हैं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, मतलब कि आप ट्वेल्थ में अपेयरिंग हैं या पास कर चुके हैं या बीएससी कर रहे हैं या फिर बीएससी के अलावा कोई और अन्य course कर रहे हैं, प्रोफेशनल course हो गए जैसे BMS, BHMS, veterinary, BSc nursing या इस प्रकार के अन्य कोई course कर रहे हैं, तो ये इन सब का कोड के द्वारा आपको एनटीए को बताना है। अब मैं आपको कोड वन से कोड सेवन की कंडीशन बता देता हूं। ये कंडीशन बताने के बाद आपको ये बताऊंगा कि आपको कौन सा कोड फिल करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कोड वन की। तो कोड वन उन कैंडिडेट को फिल करना है जो इस साल 22 में ट्वेल्थ का एग्जाम दे रहे हैं या ट्वेल्थ का एग्जाम जिन्होंने दे दिया है और उनका ट्वेल्थ का रिजल्ट आना बाकी है, यानी ट्वेल्थ के appearing candidate code one fill करेंगे। क्लियरली बात यह है कि जिनके पास अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट अवेलेबल नहीं है और वो रिजल्ट अवेटिंग है तो कोड वन फिल कर दें। अगर आप ट्वेल्थ क्लास में पास स्टूडेंट में जो पासिंग स्टेटस है, पास स्टेटस है, उसमें अपेयरिंग फिल करेंगे तो आपको कोड वन ही शो होगा। इसमें कंडीशन यह है कि आप नीट का रिजल्ट आने के बाद जब admission के लिए first round की counseling होगी तब तक आपको ट्वेल्थ क्लास पास करनी होगी और जो मार्क्स, मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट है वो आपको कंडीशन पूरी करनी होगी। तो कोड वन की कंडीशन ये
इसमें। इसके बाद में हम कोड टू की बात करें तो कोड टू उन कैंडिडेट को फिल करना है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास ट्वेंटी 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 इसमें 2019, 18 या इससे पहले पास कर ली है और वो ड्रॉपर कैंडिडेट हैं, यानी कि उन्होंने फर्दर आगे कहीं admission नहीं लिया है, वो सिर्फ नीट की तैयारी ही कर रहे हैं, तो ऐसे कैंडिडेट को कोड टू फिल करना है। अभी कोड टू उन कैंडिडेट को भी फिल करना है जिन्होंने साइंस स्ट्रीम के अलावा कहीं admission लिया है, जैसे बीए, बीकॉम, एलएलबी, उनमें अगर admission लिया है तो उन कैंडिडेट को भी कोड टू ही फिल करना है। इसके बाद में हम बात करते हैं कोड थ्री की। तो कोड थ्री उन कैंडिडेट को फिल करना है जिन्होंने इंटरमीडिएट या pre degree examination science stream से पास कर रखी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी के साथ, जिसमें प्रैक्टिकल भी शामिल हैं और इंग्लिश एक कंपलसरी सब्जेक्ट रहा हो। ऐसे एग्जामिनेशन कर्नाटका, महाराष्ट्र जैसे स्टेट में होते हैं, तो उन स्टूडेंट को कोड थ्री फिल करना है। इसके बाद में हम बात करें कि कोड फोर कुन किन स्टूडेंट को फिल करना है, तो कोड फोर उन स्टूडेंट को फिल करना है जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास पास करने के बाद में किसी साइंस के course में admission ले रखा है या फिर किसी medical college में वो अभी पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे बीएमएस की पढ़ाई कर रहे हैं, bds की पढ़ाई कर रहे हैं, तो साइंस स्ट्रीम के course में अगर वो, वो आगे फर्दर स्टडी कर रहे हैं तो ऐसे कैंडिडेट को कोड फोर फिल करना है। ये स्टूडेंट को ज़्यादातर डाउट रहता है, जैसे बीएमएस में जिन्होंने admission ले लिया वो नीट की तैयारी कर रहे हैं, नीट का एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो वो कोड फोर भर दें इसमें इस बार। और बाकी जैसे नर्सिंग के स्टूडेंट हैं, पैरामेडिकल के स्टूडेंट हैं, तो वो यहाँ पर कोड फोर फिल कर दें जो फर्दर स्टडी कर रहे हैं इन कोर्सेज के लिए। अब इसके बाद में हम बात करें कोड फाइव की, तो जो स्टूडेंट बीएससी फर्स्ट ईयर के हैं या फिर बीएससी अभी second ईयर में हो गए हैं, तो ऐसे कैंडिडेट कोड फाइव फिल करेंगे, यानी कि बीएससी फर्स्ट ईयर और second ईयर के स्टूडेंट कोड फाइव फिल करेंगे, जिनके फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में कम से कम दो सब्जेक्ट इसमें शामिल होने चाहिए, तो ऐसे स्टूडेंट कोड फाइव फिल करेंगे। इसके बाद में जिन्होंने बीएससी कंप्लीट कर लिया है वो कोड सिक्स फिल करेंगे, यानी कि बीएससी पास कर लिया है, इनमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी, बोटनी, जूलॉजी, इनमें कम से कम दो सब्जेक्ट तो होना चाहिए। अगर इन सब्जेक्ट से वो पास किया है कोड सिक्स भरेंगे, अगर इन सब्जेक्ट के अलावा इन पास किया है तो वो कोड टू ही भरेंगे। इसमें कोड सेवन एब्रोड स्टूडेंट के लिए है, जिन्होंने फॉरेन से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी से टेन प्लस टू या फिर क्वालिफाइंग एग्जाम पास की है, तो वो स्टूडेंट कोड सेवन फिल करेंगे, यानी कि जो एब्रोड से हैं, जिन्होंने एब्रोड से पास की है। तो इस प्रकार से आप कोड भरेंगे। अब मैं आप
अभी मैं आपको प्रैक्टिकली ये बता देता हूं कि कोड को लेकर आपको जरा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। इसमें दो ही कोड मेन होते हैं, कोड वन और कोड टू। अगर आप ट्वेल्थ पास के अपेयरिंग यानी ट्वेल्थ क्लास के अपेयरिंग स्टूडेंट हैं तो कोड वन फिल कर दें, और अगर आपने ट्वेल्थ क्लास पास कर ली है तो कोड टू फिल कर दें। अगर आपका क्लियर है, जैसे बीएससी फर्स्ट ईयर में है या बीएससी कंप्लीट कर चुके हैं, तो जो मैंने ऊपर कोड बताए हैं उसके अकॉर्डिंग फिल कर दें, क्योंकि नीट के लिए जो क्वालिफाइंग एग्जाम है वो ट्वेल्थ क्लास ही है। अगर कोई स्टूडेंट बीएससी कर रहा है, बीएमएस, bhms, आयुर्वेद के course कर रहा है, वेटनरी कर रहा है, बीएससी नर्सिंग कर रहा है, वो अन्य कोई course कर रहा है और वो कोड टू फिल करता है तो इसमें कोई गलती नहीं है। तो इसमें आपको जरा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो रहा है, आपको कोई ऐसा लग रहा है कि मैं कौन सा कोड भरूं, मेरे लिए तो ये कोड है ही नहीं, आप ट्वेल्थ पास कर चुके हैं, तो आपको कोड टू फिल करने में कोई किसी प्रकार की मिस्टेक्स नहीं है। एग्जाम के टाइम में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और नहीं admission के टाइम में भी प्रॉब्लम होगी। आपके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे होने चाहिए। अब ट्वेल्थ क्लास की जो मिनिमम मार्क्स की कंडीशन है वो इस प्रकार से है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी और इंग्लिश सब्जेक्ट में इंडिविजुअली पास होना चाहिए सभी कैंडिडेट को ट्वेल्थ क्लास admission के लिए। mbbs, bds जो medical के course हैं उनमें admission के लिए ट्वेल्थ क्लास पास होना चाहिए। अब जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी सब्जेक्ट में S C, S T, O B C, N C L के कैंडिडेट हैं उनको 40% मार्क्स मिनिमम होना चाहिए, ये रिक्वायरमेंट है। जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 50% होना चाहिए इन सब्जेक्ट में, इनका टोटल होना चाहिए, इनका टोटल होना चाहिए। फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सब्जेक्ट का तीनों का टोटल जनरल ईडब्ल्यूएस के लिए 50% और इसके अलावा जो बाकी कैटेगरी है उसके लिए 40% होना चाहिए इसमें। इसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं, चाहे वो किसी भी कैटेगरी के हों, उनके लिए 40% मिनिमम मार्क्स होने चाहिए इन तीनों सब्जेक्ट में। एम्स की कंडीशन में जो जनरल कैटेगरी के हैं 60%, वो एम्स का अलग है उसमें, लेकिन आपको अभी तो नीट का एग्जाम देना है, उसके बाद डिसाइड करना है एम्स लेना है, कोई सी अदर medical college लेना है, तो वो तो बाद की बात है। तो ये कंडीशन है इसमें कोड के बारे में जो मैंने आपको बता दी है, तो इसको ज्यादा, इसको लेकर ज्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको अगर कंफ्यूजन हो रहा है कि मैं कौन सा कोड फिल करूं, मेरे लिए कौन सा कोड है समझ में नहीं आ रहा है, तो इसमें कोड टू फिल कर दे, कोई मिस्टेक नहीं होगी। ये मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।